Madhya Pradesh में एक संस्थान संचालित होता है, जिस संस्थान के संचालक हैं मोहम्मद अशफाक। मोहम्मद अशफाक जब भी कभी अपनी क्लासों में जाते हैं तो वो बताते हैं कि द्रौपदी जो थी वो मानसिक रोगी थी, वरना वो चीरहरण का विरोध जरूर करती। इसी तरीके से धृतराष्ट्र और गांधारी भी विकलांग थे। महाभारत के इन पात्रों को अपने ही तरीके से प्रदर्शित करते हैं ये मोहम्मद अशफाक। यही नहीं, ये हिंदू भावना से इतने ज़्यादा ग्रसित हैं कि इन्होंने हिंदू कर्मचारियों को मानसिक रूप से प्रताड़ित करते हुए अपने संस्थान से निकाल दिया। और यही नहीं, इसी संस्थान के छात्रों ने एक पत्र लिखकर पीएमओ में शिकायत की है कि इस संस्थान को किसी मदरसे की तरह संचालित करते हैं मोहम्मद अशफाक। कौन है ये मोहम्मद अशफाक और मध्य प्रदेश का ये कौन सा संस्थान है और किस तरीके से मोहम्मद अशफाक हिंदुओं से हीन भावनाओं से ग्रसित हैं, आज के वीडियो में हम इन्हीं विषयों पर बात करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है अंकित और आप देखना शुरू कर चुके हैं Aayudh. ये जो मोहम्मद अशफाक हैं ये डिप्टी REGISTRAR हैं राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान यानी कि एन आई एम एच आर संस्थान के। ये एन आई एम एच आर संस्थान जो है वो मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में स्थापित है। और ये संस्थान क्या है वो भी मैं आपको बता दूं। ये देश का इकलौता और अनूठा ऐसा संस्थान है जो मानसिक रोगियों के लिए बनाया गया है। ये किसी और का नहीं बल्कि देश के प्रधानमंत्री narendra modi का ड्रीम प्रोजेक्ट है। इस संस्थान के लिए बाकायदा 25 एकड़ की भूमि सीहोर के पास आवंटित कर दी गई है, जिससे मैं लगभग 181 करोड़ की लागत से एक विशाल बिल्डिंग बनकर तैयार हो रही है। हालांकि अभी यह संस्थान पुराने जिला पंचायत भवन में संचालित होता है, जहां पर अभी कक्षाएं लग रही हैं। इन कक्षाओं में 100 से ज़्यादा छात्र हैं, जिनमें 60% छात्राएं हैं। इन छात्राओं को पढ़ाते हैं मोहम्मद अशफाक। और यह संस्थान चर्चाओं में आया 16 दिसंबर को प्रधानमंत्री मोदी के लिए लिखे गए एक 4 पेजों के पत्र के बाद। इस पत्र को संस्थान में ही पढ़ने वाले छात्रों ने लिखा था और इस पत्र में स्थानीय छात्रों के द्वारा बेहद गंभीर आरोप लगाए गए थे। छात्रों के द्वारा आरोप लगाए गए थे कि इस संस्थान के जो डिप्टी REGISTRAR हैं उन्होंने मनमाने तरीके से इस संस्थान को संचालित करना शुरू कर दिया है। यही नहीं, इस संस्थान के माध्यम से मुस्लिमों को भी आर्थिक लाभ दिलाने की कोशिश की जा रही है। और जब से यह मोहम्मद अशफाक इस संस्थान में आए हैं, इस संस्थान को किसी केंद्रीय सरकारी संस्थान की जगह मदरसे की तरह चलाने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर तैनात कर्मचारियों को प्रताड़ित किया जा रहा है और इसके साथ-साथ छात्र छात्राओं को परीक्षा देने से भी रोका जा रहा है। ये तो तब का मामला था, लेकिन अभी हाल फिलहाल अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक को एक ज्ञापन देकर इस मोहम्मद अशफाक को हटाने की मांग की है। आज भी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के छात्र छात्राओं के द्वारा, कार्यकर्ताओं के द्वारा सीहोर में एक बड़ा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है इस मोहम्मद अशफाक को हटाने को लेकर। मोहम्मद अशफाक के द्वारा क्या-क्या कारनामे किए गए हैं वो मैं आपको एक के बाद एक बताने जा रहा हूं। मोहम्मद अशफाक के कारनामों को जानने से पहले यह जानते हैं कि आखिर डिप्टी REGISTRAR के द्वारा एक सरकारी संस्थान को कैसे islamic गतिविधियों का अड्डा बनाने की कोशिश करना शुरू कर दी गई। मोहम्मद अशफाक को जब सीहोर के इस संस्थान में भेजा गया तब उनका पद था डिप्टी REGISTRAR का, और डिप्टी REGISTRAR का मुख्य रूप से काम होता था प्रशासनिक गतिविधियों पर ध्यान देना। लेकिन मोहम्मद अशफाक साहब को तो इसको अपनी गतिविधियों का अड्डा बनाना था, इसलिए सितंबर में मोहम्मद अशफाक साहब के द्वारा यहाँ पर एक पत्र जारी करके यहाँ के संघीय ढांचे को ही पूरे तरीके से बदल दिया। जिनका काम केवल प्रशासनिक गतिविधियों पर ध्यान देना था, उन मोहम्मद अशफाक साहब ने यहाँ की अकादमिक गतिविधियों के साथ-साथ बाकी सारी गतिविधियों की जो समितियाँ थीं उनको भंग करके नई समितियाँ बना दी और सबका सर्वे सर्वा खुद बन गए। और प्रशासनिक तौर पर काम करने के लिए भेजे गए मोहम्मद अशफाक साहब ने यहाँ पर सीसीटीवी कैमरे लगाकर छात्र छात्राओं की निजी जो चीज़ें थीं उन सबको रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया, जिसकी भनक जब छात्र छात्राओं को लगी तो उन्होंने विरोध भी दर्ज कराया। और मोहम्मद अशफाक साहब को तो अपना यहाँ पर एजेंडा परोसना था, अपनी गतिविधियों को अंजाम देना था, ऐसे में वह अकादमिक गतिविधियों में भी इंटरफेयर करने लगे, क्लासों में जाने लगे और क्लासों में बच्चों को पढ़ाने लगे। पढ़ाया भी क्या जा रहा था, हिंदू बच्चों के मन में जहर घोला जा रहा था। हिंदू ग्रंथों के बारे में फालतू की बातें यहाँ पर बोली जा रही थी। यहाँ पर द्रौपदी को मानसिक रोगी और इसके साथ-साथ महाभारत के अन्य पात्रों को लेकर भी गलत तरीके से व्याख्या करना शुरू कर दी गई। यही नहीं, जो छात्र इस मोहम्मद अशफाक की इन गतिविधियों का विरोध करते उन छात्रों को परीक्षा देने से रोक दिया जाता। बहाना होता था उनकी शॉर्ट अटेंडेंस का, जिसकी शिकायत छात्रों के द्वारा सीएम हेल्पलाइन पर भी की गई। उन्होंने कहा कि हमने पूरी परीक्षा शुल्क भरी है, हमारी अटेंडेंस भी पूरी है, लेकिन मोहम्मद अशफाक जो कि डिप्टी REGISTRAR हैं, उन्होंने छात्र छात्राओं को यहाँ पर परीक्षा में बैठाने से इनकार कर दिया। इसके साथ साथ जो भी कर्मचारी मोहम्मद अशफाक के कहे अनुसार नहीं चलते थे, उन सभी संविदा कर्मचारियों को एक एक करके नौकरी से या तो निकाल दिया गया या फिर उनकी तनख्वाह कम करके उनका डिमोशन यहाँ पर कर दिया गया। मोहम्मद अशफाक के द्वारा इस तरीके से पूरे इस संस्थान को अपने शिकंजे में कसा जाने लगा। लेकिन इसमें जो मुख्य रूप से गंभीरता और जो देखने वाली बात सामने आई है वो बात यह है कि कहीं ना कहीं केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिकता मंत्रालय के द्वारा भी लापरवाही बरती गई। उन्होंने जिस राजेश यादव को यहाँ पर डायरेक्टर बनाकर भेजा, वो यादव साहब एक भी बार इस संस्थान का औचक निरीक्षण करने नहीं आए। ये बात ओप इंडिया नामक एक समाचार वेबसाइट के द्वारा प्रकाशित की गई है। इसी वेबसाइट में छपे समाचार के मुताबिक मोहम्मद अशफाक ने खुद स्वीकार किया था कि वे यहाँ पर प्रशासनिक कार्यों के साथ-साथ बच्चों की कक्षाएं भी लेते हैं और उन्हें पढ़ाते भी हैं। यही नहीं, पीएमओ को लिखे इस पत्र में छात्र छात्राओं ने काफ़ी गंभीर आरोप लगाए हैं। छात्र छात्राओं ने तो साफ तौर पर इस मोहम्मद अशफाक के ऊपर आरोप लगाए हैं कि यह किसी मौलाना के लुक में अपने संस्थान में प्रवेश करता है और इसकी जो गतिविधियां हैं उन गतिविधियों को देखकर लगता है कि ये कहीं ना कहीं देश विरोधी संगठन जैसे पीएफआई आदि संगठनों से भी जुड़ा हो सकता है। इसके द्वारा यहाँ पर कई प्रकार के ऐसे पत्राचार किए गए हैं जिनसे साफ स्पष्ट होता है कि इस संस्थान के माध्यम से यह मुस्लिमों को लाभ दिलाना चाहता है। एक पत्र में तो यहाँ तक का जिक्र कर दिया गया है कि इस मोहम्मद अशफाक ने केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिकता मंत्रालय को भी एक पत्र लिखा था, जिस पत्र में उसने कहा था कि आप इस संस्थान को और विस्तारित कर सकते हैं और विस्तार करने के बाद गांव में जो ज़मीन पड़ी है उस गांव की ज़मीन को भी आप अपने अंडर में लेके इस संस्थान को और बृहद रूप दे सकते हैं। यहाँ पर जानने वाली बात यह है कि जिस गांव की ये जो बात कर रहा था मोहम्मद अशफाक, वो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है और इसमें इसने एक शर्त रखी थी कि आप गांव वालों की ज़मीन ले लो और उन्हें सरकारी नौकरी दे दो। यानी कि साफ तौर पर मुस्लिमों को इस संस्थान में बड़ी मात्रा में भरने के प्रयास अशफाक के द्वारा किए गए, जिसके बाद केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिकता मंत्रालय के द्वारा इस मोहम्मद अशफाक को जमकर फटकार भी लगी थी। जब पीएमओ को यह पत्र प्राप्त हुआ तो पीएमओ ने इस पूरे मामले की गहनता से जांच करने के लिए केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं आधिकारिकता मंत्रालय के सचिव राजेश जी को यहां पर जांच करने के लिए भेजा, जिसके बाद 11 फरवरी को राजेश जी मौके पर आए और उन्होंने औचक निरीक्षण भी किया और उसके बाद उन्होंने उप सचिव मृत्युंजय कुमार झा को भी यहां पर जांच करने के लिए भेजा। 1-2 मार्च को मृत्युंजय कुमार झा भी आए, लेकिन उन्होंने यहां पर किसी पीड़ित छात्र से मुलाकात करना तक जरूरी नहीं समझा, बल्कि मोहम्मद अशफाक और मृत्युंजय कुमार झा के आगे पीछे डोलता रहा और उनको झेलता रहा, जिसके बाद मृत्युंजय कुमार झा यहां से चले गए और पूरी जो कार्रवाई थी वह कहीं ढीले ढाले रवैये में बदल गई। अब इस मामले को लेकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद मुखर हुई है, जिसने बीते दिनों यहां पर केंद्रीय मंत्री वीरेंद्र खटीक को एक ज्ञापन देकर इस मोहम्मद अशफाक को उसके पत्र से हटाने की बात की थी। वहीं आज अभाविप के द्वारा एक विरोध प्रदर्शन भी इस मोहम्मद अशफाक को हटाने के लिए किया जा रहा है। लेकिन अब देखना यह होगा कि क्या मोहम्मद अशफाक, जो कि एक सरकारी संस्थान को islamic गतिविधियों का अड्डा बनाने की कोशिश कर रहा है, उसके ऊपर कोई कड़ी कार्रवाई होती है या फिर इन छात्रों के द्वारा लिखे गए पत्र और अभाविप के द्वारा किए गया ये प्रदर्शन विफल होकर रह जाता है। इस मामले से जुड़ी हुई हर एक छोटी बड़ी अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए Aayudh। इसी प्रकार की खास खबरों के लिए आप Aayudh को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आपको यदि यह स्टोरी पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों, रिश्तेदारों के साथ जरूर साझा करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।